सो यार काफ़ी लोगों को यहाँ पर दिक्कत आ रहा है जब भी वो लोग अपने postgresql डेटाबेस को strapi से कनेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने अपने डेवलपमेंट सर्वर को रन कर दिया है strapi का, और देखते हैं कि ये एरर क्या है और कैसे इस एरर को हमको सॉल्व करना है। तो जैसे ये यहाँ पर स्टार्ट होता है तो यहाँ पर स्टार्ट हो ही नहीं रहा है। ये यहाँ पर एक एरर देखने को मिल रहा है, the server does not support SSL connection. तो यार हम लोग इसको बड़े आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। हमको क्या करना है, बस ये वाला जो लाइन है इसको कमेंट कर देना है। आप लोगों ने इसको कहीं से कॉपी पेस्ट किया होगा strapi की वेबसाइट से, ठीक है। तो आप लोग को इसको कमेंट कर देना है, कंट्रोल एस कर देंगे या फिर आपको इसको हटा भी सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद पुनः आप लोगों को यहाँ बस रन करना है N P M run develop command को, और एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर अब जो एरर आ रहा था SSL certificate का, तो वो एरर यहाँ से सॉल्व हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर इंतज़ार करता हूँ अपने सर्वर का स्टार्ट होने का, और देखते हैं अगर कोई प्रॉब्लम आएगा तो फिर उसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर यार सक्सेसफुली मेरा सर्वर यहाँ से स्टार्ट हो गया है। अब मैं क्या करूँगा, इस पर क्लिक करके अपने ब्राउज़र में इसको ओपन कर लेता हूँ क्रोम में। तो यहाँ बस ओपन हो गया है। अब यहाँ पर आप लोग अपना ईमेल और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं। मैं यहाँ पर रिमेंबर पर टिक कर देता हूँ। लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो सिंपल आपका जो strapi का डैशबोर्ड है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर जितने भी आप लोग कंटेंट के लिए आप लोग कलेक्शंस बनाएंगे वो सब चीज़ यार आपके इस वाले जो आप लोगों ने डेटाबेस बनाया है उसके अंदर स्टोर होता जाएगा। यहाँ पर strapi डीबी नाम से मैंने डेटाबेस बनाया था तो उसमें ये स्टोर होते जाएगा। आप लोगों को ये कोड आपको दिखा देता हूँ एक बार। बाकी सब चीज़ आपको सेम रखना है। यहाँ पर आपको अपने डेटाबेस का नाम रखना है इस लाइन में डेटाबेस में, और यहाँ पर अपने यूज़र का नाम, तो यूज़र का नाम बाय डिफ़ॉल्ट सबके में यही रहता है। और यहाँ से आप लोगों को पासवर्ड डाल देना है। जब आप लोगों ने postgresql डेटाबेस को इंस्टॉल किया था तो उस टाइम आपको एक पासवर्ड पूछा गया था, तो आप लोगों को उसी पासवर्ड को यहाँ पर डाल देना है और इसको सेव करके बस रन करना है। यार आपका जो भी एरर आ रहा है वो एकदम सॉल्व हो जाएगा। Thank you so much for watching this video guys and I will see you next time.